हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का विषय है vayu chikitsa या vayu snan. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, ये संपूर्ण सृष्टि पांच तत्वों से बनी हुई है, जैसे जल, vayu, अग्नि, पृथ्वी और आकाश। और इन्हीं पांच तत्वों से हम सभी प्राणियों की उत्पत्ति हुई। वैसे तो ये पांचों ही तत्व मानव शरीर के लिए अति आवश्यक है, फिर भी इन पांचों तत्वों में से vayu tatva सबसे अधिक आवश्यक है। एक मिनट भी यदि vayu ना मिले तो हमारा दम घुटने लगता है। vayu की कमी से कभी-कभी मृत्यु तक हो जाती है। अदृश्य और रंगहीन होने के कारण vayu को देखा नहीं जा सकता, केवल उसे अनुभव किया जा सकता है। वैसे तो vayu हमारे चारों तरफ वायुमंडल में हमेशा ही मौजूद रहती है, परंतु इसका सेवन करने का सबसे उचित समय सुबह-सुबह का है, जिसे हम vayu snan, हवा खाना या फिर मॉर्निंग वॉक आदि का नाम देते हैं। सुबह सवेरे जब हम किसी पार्क या खुले स्थान पर सैर करने के लिए निकलते हैं तो एक तो हमें प्राकृतिक ताज़ी हवा मिलती है, दूसरा शरीर का व्यायाम भी हो जाता है। यह हमारे स्वास्थ्य के लिए सबसे सस्ता साधन है। इसे सभी उम्र के लोग आराम से कर सकते हैं। घूमना या हवा खाना सभी के लिए रुचिकर होता है। इससे सर से लेकर पांव तक व्यायाम हो जाता है। जो लोग अलग से आसन, व्यायाम, प्राणायाम आदि करने में रुचि नहीं लेते, उनके लिए सुबह सवेरे घूमना एक अच्छा विकल्प है। ऐसे में उन्हें पता भी नहीं चलता कि उनका vayu snan भी साथ-साथ हो रहा है। ताज़ी हवा में हमारे दिल की धड़कन एक मिनट में बहत्तर बार से एक मिनट में बयासी बार तक हो जाती है। उस समय हमारी सांसें तेज़ी से चलती हैं और ऑक्सीजन खून में पहुंचकर खून को साफ करती हैं। दोस्तों, वैसे तो हमारे घर में पंखे, कूलर, एसी सभी साधन मौजूद होते हैं, लेकिन इन साधनों से हमें स्वास्थ्य की प्राप्ति कभी नहीं होती। ये सभी कृत्रिम साधन हमारे शरीर को रोगी बना देते हैं। इसके अलावा प्रदूषित vayu का या गंदी हवा शहरों में तो सारा दिन ही रहती है। प्रदूषित vayu से अनेक प्रकार के रोगों के हम शिकार होते ही रहते हैं। vayu में ऑक्सीजन का अभाव या दूषित vayu शरीर में रोगों की उत्पत्ति करती है। दूषित vayu के कारण जोड़ों में दर्द, शरीर में अकड़न, कंपन, सिर दर्द, चक्कर आना, गले के रोग, खांसी, त्वचा रोग, दमा, जुकाम, आँखों के रोग, मुंह, नाक के विकार, रक्त के विकार आदि पैदा होते हैं। vayu हमारे पूरे शरीर में भ्रमण करती है। यह शारीरिक अंगों को गति देती है।
और रक्त और पसीने के भ्रमण में सहायता करती है। यदि यही vayu कुपित हो जाए तो यह हमारे शरीर के समस्त अंगों की कार्य क्षमता में रुकावट डालती है और हम बीमार पड़ जाते हैं और अनेकों अलग-अलग प्रकार के रोग हमें पकड़ लेते हैं। इसीलिए हमें सुबह सवेरे शुद्ध vayu snan अवश्य कर लेना चाहिए, जिससे कि दिन भर में दूषित vayu शरीर में चली भी जाए तो सुबह शुद्ध vayu सेवन करके हम अपने शरीर का शुद्धिकरण कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।